हेलो फ्रेंड्स मेरा नाम है मले स्वागत है आप सबका क्विक लांडर में आज हम लोग सीखेंगे कि विजुल स्टूडियो 2017 को आप इंस्टॉल कैसे करेंगे और उस पे अपना पहला वेब प्रोजेक्ट कैसे बनाएंगे तो चलिए शुडू करते हैं तो सबसे पहले हम लोग को डाउनलोड करना होगा विजुल स्टूडियो 2017 तो इसको इस्टॉल करने के लिए सबसे पहले गूगल पर जाएं और यहां पर सर्च करें विजुल स्टूडियो 2017 इसके बाद जो सबसे पहला रिजल्ट आपको मिलेगा उस पे क्लिक कर लीजिए जैसे कि आप लोग यहां पर देख सकते हैं यहां पर चार ओप्शन को दिखाई दे रहे हैं हम लोग को तो हम लोग को बस चाहिए होगा विजुल स्टूडियो कॉम्यूटियो 2017 जो की पहला ओप्शन है तो यहां प्री डाउनलोड पे क्लिक कर लीजिए आपका डाउनलोड आठ हो जाएगा कुछी देर में आप एक शर्वे का ओप्शन दे रहे हैं यहां पर नो थैंक्स कर दीजिए जर्कार नहीं है अभी तो यह इंस्टॉल होने में हो गया है शायर तो इसको क्लिक करके लिए रन कर लीजिए क्लिक क्लिक के लिए आपके इंटरेट के स्पीड के ओपर डिकन्स करता है यहां कुछ ज्यादा ही स्पीड है तो हो गया इसके बाद यह जो स्क्रीन आपको दिखाई दे रहा है यह आपके स्क्रीन से कुछ अलग होगा कि मैंने पहले से भी जो स्टूडियो 2017 को इसलिए यहां पर मुझे आपडेट और लंज का ओप्शन दिखाई दे रहा है यह सब ओप्शन आपके स्क्रीन के ओपर नहीं होग तो फिलाल के लिए मैं इसको कैंसल कर देता हूँ और जो आपके स्क्रीन पर है अभी इंस्टॉल का इस्टॉल का ओप्शन आपको दिखाई देता होगा цеados are यहां पर मैं modify कर लेता हूँ तो हो गया है तो यहां पर आपको सिलेक्ट करना है asp.net and web development बस यही एक चीज आपको चाहिए होगा और कुछ इसको सिलेक्ट करने के बाद आप लोग इंडिविच्वल कॉंपोनेंट पर जाके इसको सिलेक्ट कर लीजए तो कि मेरे पर पहले से इंस्टॉल हुआ पड़ा है इसलिए यह टिक किखाई दे रहा है आपके आपके option पर यह टिक नहीं होगा तो इसको टिक कर लीजए उसके बाद इंस्टॉल कर लीजए यह इंस्टॉल होने में कुछ टाइम लगेगा कि बहुत लाज कॉंटिटी के फाइल होते हैं उस जीवी तक का स्पेस ले लेते हैं यह तो वेट कीजिए पेशन्स पर किया इंस्टॉल होने के बाद यहां पर आपको लांच का option दिखाई देगा लांच के option इस पर क्लिक करने के बाद वीजु स्टूडियो रण हो जाएगा इस पर आपको अपना पहला प्रोजेक्ट क्रेट करने के लिए आप फाइल पर क्लिक करें पहले यहां तॉप लेट कारनर में है फाइल के बाद प्रोजेक्ट के बाद आपको वीजु स्टूड आप में क्लिक करना होगा उस पर वैब के अंदर में आपको दिखाई देगा asp.net web application तो मैं यहां पर अपना अप्लिकेशन का नाम चेंज कर लेता हूं यहां पर एक ध्यान रखने वाली बात यह है कि यह जो .net framework है यह अगर .net framework कुछ अलग होगा आपका 2.0 या 3.0 या 3.5 ऐसा कुछ होगा तो next जो अंदर का screen होगा या अंदर का जो files and folders होगे वो कुछ different होगे इसलिए आपको समझ भी नहीं आएंगे इसलिए आप अभी .net 4.6.1 को ही select कीजिए के बाद okay पर click कीजिए यह जो screen आया यहां पर आपको select करना है waveforms क्योंकि हम लोग यहां waveforms के बारे में ही तीखेंगे अभी तो और कुछ भी ना select किया okay पर click कीजिए इसको scaffold करके कुछ file generate करके create होने में कुछ time डगेगा यहां bottom left corner पर आप लोग देख सकते हैं फाइल कैसे add हो रहे हैं add होने के बाद automatic launch हो जाएगा देखें हम लोग का welcome screen आ गया है इस पर कुछ information है आप लोग पढ़ सकते हैं मैं अभी नहीं पढ़ोगा इसको close कर लेते हैं कि यहां पर आप देख सकते हैं कि सर्वर एक्स्पोरर टूड बॉक्स solution explorer गर यह साब आपको दिखाई ना दे तो आप view पर जाके यहां पर सिलेक्ट कर सकते हैं solution explorer के लिए वहां उपर पर दिया हुआ है control on 10 यह shortcut की है उसका यहां पर देखिए automatically कुछ files and folders generate हो गया है इसके बारे में हम detail में पढ़ेंगे future videos में अभी के लिए इसको रहने दिखते हैं सब कुछ ठीकते काम कर रहा है कि नहीं इसको चेक करने के लिए हम लोग अपने application को run कर लेंगे करने के लिए screen button पर click कर लिए project building start हो गया है उसके लिए इसके लिए शायद browser भी खुल गया इसको run होने में कुछ यह हो गया लिए आपका सबसे पहला वाइब application जो है वो run हो गया successfully और यहां पर सब buttons प्लिक करके भी चक्का सकते हैं सब कुछ ठीक चल रहा है कि सब काम कर रहा है हो गया आपका सबसे पहला हुए application जो है create हो गया है आपको अगर इसके बारे में कुछ difficulties हो जो सीखने में प्रॉब्लम हो या पर कुछ मैं ठीक से समझा नहीं पाया तो आप कॉमेंट पर लिख सकते हैं मैं इसको समझाने की पूरी कोशिश करूँगा या पर आप मुझे mail भी कर सकते हैं मैंने अपना mail address जो है की description पर दे रखा है और .NET framework के बारे में detail में जो documentation है उसके लिए link पी मैंने description पर दे रखा है इसको आप चाहें तो पढ़ सकते हैं मेरा वीडियो देखने के लिए thank you और future वीडियो को अगर आप देखना चाहते हैं मिस नहीं कानना चाहते तो मेरे चैनल को subscribe कर लीजे अगर ये वीडियो अपको अच्छा लगा तो प्लीज उसको like कर लीजे thank you कर दो